हेलो, स्वागता आप सभी का हमारी यूटूब फैमिली ASP क्लासिज में जैसा कि आपको थमनेल से पता लगी गया हुआ कि हम रसायन विज्ञान के कक्सा 11 के पर्थम अध्या है रसायन विज्ञान के कुछ मुलगूत अवदारानों के बारे में अध्यान करेंगे इससे पहले हमने दो लेक्चर इसी चैप्टर के लिए हैं जिसके अंदर पहले लेक्चर में हमने रसायन विज्ञान की इस्ट्री के बारे में पढ़ा था इतियास की कैसे रसायन विज्ञान शुरू हुआ जिन रास्यों में कि पढ़े हैं, साइक उन्दर दरुते हैं की में किसे में मापा ज्ञता है cafeteria तो turnover man मापा ज्ञते हैं और यह भार को भी synchron के जिना के सिर्वावा को भार को पढ़े है और तो हम दरुते हमान और भार में अन्तर के बारे में पढ़ेंगे पहले तो कि आखिर भार जो है जिसको केजी में मापा दाता है ऐसा ही यूनिट केजी है क्या इन दोनों में अंतर है द्रोविमान और भार में आप एक्जामपल के लिए यह समझ लीजी कुछ लोग ऐसे बोलते हैं और यह अकिकत भी है कि चंदर मापे अगर किसी को भी ले जाए जाए तो उसका वजन जो है वो च्या गुना कम हो जाएगा क्या कभी को यह से बोलता है कि उसका द्रोविमान कम हो जाएगा नहीं उसका सिरफ और सिरफ भार कम होगा भार और द्रोविमान में बहुत ही माइनर सा difference है जो द्रोविमान है ना वो क्या होता है वो पदार्थ से बना हुआ कोई भी चीज़ है वो जिस पदार्थ से बनी हुए उसकी कुल मात्रा को द्रोविमान कहते है definition में आते हैं मास याने की द्रोविमान किसी भी चीज़ का फूल पदार्थ का माप है जिसे की वैब बनी होती है ऐसे मास कभी भी नहीं बदलता जबकि भार बदल जाता है भार किसकी वज़े से बदलता है तो भार का जो फोर्मूला रहता है वो F equal to M G होता है जहाँ पर M जो है वो द्रुमान है द्रुमान को डीनोट करता है और G जो है ना वो गृत्वी तवरन को डीनोट करता है तो जहाँ पर भी अगर गृत्व अकरशन के बल कम या जादा होगा उस हिसाब से भार बदल जाएगा जैसे कि चंद्रमा का हम से 6 गुना कम है तो वहाँ पे भार जो है यहाँ धर्ती से 6 गुना कम रहेगा वैसे ही धर्ती पे भी कुछ जगए ऐसी है जहाँ पे गुतवा क्रिशन का मान कम यह ज़ाद है जिसके बारे में आप आगे के लेक्सर में पढ़ोगे कि दर्ती है वो पूरी की पूरी गोल नहीं है पहले बाद तो यह है और दूसरा कि हर बिंदू की सेंटर से दूरी है वो सेम नहीं है तो उस वजए से प्रिथ्वे पे भी कुछ जगए ऐसी है जहाँ पे भार के अंदर अंतर आते है इसको आप नॉर्मल लाइफ में भी एक्स्पिरियंस करके देख सकते हो आप एक है न जिसे वजएन मापते है उसको कांटे को रख लीजिए लिफ्ट के अंदर और उसके उपर आप खड़े हो जाएगी अगर लिफ्ट उपर की ओर जाएगी तो उसमें वेट ज्यादा दिखाएगा अगर लिफ्ट नीचे की ओर आ रही है तो आपका वेट कम दिखाएगा और एक मजाक की बात है कि अगर लिफ्ट का तार तूट जाए तो आपका वेट सुनने दिखाएगा और थोड़ी देर बाद में आपकी अंदर लाइफ भी सुनने दिखाएगा तो ये वाला ट्राइब कोई भी ना करें लिफ्ट का तार तूटने वाला तो लेकिन उसके अलावा अगर आप लिफ्ट के अंदर खड़े होके और इसी चीज़ को ट्राइ करके देखते हो लिफ्ट उपर गी ओर जा रही है तो आपका भार है वो बढ़ेगा और नीची की ओर आरही है तो गटेगा तो आप कमेंट करके बताएगे इसका reason क्या होता है कि लिफ्ट में भार गटता और बढ़ता क्यों है तो अब second definition भार की जो कि मैंने आपको बता दिये प्रिश्वी पर गुर्तवाकरशन बल है जो कि हर वस्तू को अपनी और खीजता है यही वज़े है कि किसी भी चीज को हवा में उच्छालो तो वह अपने आप नीचे आ जाती है ऐसे में किसी भी वस्तू पर लगने वाले गुर्तवाकरशन बल से वज़न बनता है लिफ्ट वाली बात आप कमेंट आप करके बताना कि आखिर कार फ्री फोलो के टाइम लिफ्ट के अंदर वेट जीरो क्यों दिखाएगा उपर के और जादा क्यों दिखाएगा और नीचे के और कम क्यों दिखाएगा हाँ नेक्स्ट ये वाला जो है न ये दर्वेमान मापने का एक एंतर है जिसको विसलेसिक तुला बोलते है एक विसलेशिक तुला एक उच्चितम गुणकता वाला तरज्जू होता है जो बहुत स्वेदंशील होता है और वातावरण यह सर्तों से अधिक धूटियों के लिए अधिक परवर्त होता है यह तुला एक वस्तू के भार को सोरी दर्वेमान नहीं भार को भार को जीरो के बाद में चार पॉइंटों तक नाप सकता है एक दो तीन चार डिजिट तक हो गए ना यानि कि एक गराम से भी कम वेली को नाप सकता है कि निशिता के साथ मापती है और जब एक बहुत स्टिक भार निजाएल निशितारण के आवसकता होती है तो इसका उप्योग किया जाता है यह वाली जो इसके इंदर दिखाई गई है यह बहुत ही पुरानी दर्वेमान तुला थी आज के दिन डिजिटल रूप की एक छोटी दर्वेमान तुला थी लेकिन उसकी जो अमाउंट है वो बहुत ज़्यादा लगता है केमेस्ट्री जो बड़ी-बड़ी लेब होती है वहाँ पर रियक्शन कराते टाइम आपको बहुत कम मात्रा में चीविजे नापनी होती है उस वक्ते उसे रखा जाता है अपने कभी आपको पी सुनार के पास जाते है उसी तरह से यह है पहले का करना पड़ेगा कि कहीं से भी हावा नहीं आए हावा नहीं आने का मतलब यह है जिसे के अंदर नापने के लिए आपको लैब का गेट भी बंद करना पड़ेगा, कि हवा बहार आने जाने के लिए फ्लोन ना करे, नागि सिर्फ उपर वाली, और उसके बाद भी नापा जाता है और जिसके अंदर थूटी की समभावना यहाँ है देखे इतनी कम थूटी की साथ में 0.0 के बाद में 4 डिजिट तक भी नाप सकता है जिसको हम विसलेसिक तुला बोलते हैं उसके बाद में आयतन क्या होता है किसी भी जगह का आयतन आपने कोई भी वस्तू का आयतन निकाला होगा ठोस भस्तू का भी निकाला होगा खोखली वस्तू का भी आयतन निकाला होगा तो उसके अंदर घहरी जगह होती है जैसे यह कमरा है कमरे का टुटल आयतन क्या होगा जितनी जगए इस कम्रे ने गेर रखी है वो उसका आयतन होगा हम इस पैन का भी आयतन निकाल सकते है क्योंकि ये एक ठोस है वो ये खोकला है तो जुरूरी नहीं कि खोकली चीज़ हो गया ये आयतन होता है तो डेफिनेशन क्या रहेगी इसकी एक त्रीवीम ये आकार है यानि तीन विवाम वाला कि एक वस्तू के अंदर जगय या स्थान का माप होता है इसे वस्तू की जगय की संख्यात्मक मात्रा के रूप में परदशित किया जा सकता है इसका वास्त भी उप्योग जयामिती है और गनित में किया जाता है जैसे कि किसी बक्से या कंटेनर की लंबाई चोड़ाई और उन्चाई को गुणा करके आयतन मापा जा सकता है तो देखिए अगर लंबाई है वो मेटर में होगी मेटर में होगी और उन्चाई में बड़ी सुछान के लिए धिया जाएगा एकन रमितर में जाएक की यह जοगा तो टो एक आगया एक इंटु मेटर की क्यूब तो आयतन है, हमेशा क्यूब में होगा अगर centimeter हुआ, तो centimeter composers you 2 viktigt हमेशा क्यूब में होगा क्योंकि यह त्रिवेम यह है त्रिवेम यह होने के हुज़े से हमेशा क्यूब में होते है, उसके बाद में आता है गननतोय गनतोय प्रदि एकाई आयतन में, किसी भी वस्तु की परती इकाई आयतन में द्रोवमान की मात्रा को घनत वे कहते हैं, तो घनत वे बराबर क्या होगा, इसको D से दिनोड करते हैं, अगर जाती है, अगर ये गात, तो माइस हो जाएगी, तो इसको कैसे करेंगे गनत वे को, ये इसकी विमा रहेगी, नेक्स्ट तापमानल ठेंप्रेचर या होता है किसी भी वस्थT जोटा है तापमानल को मापने के लिए हमने 3 अलग-अलग पहमाने काम में हो पहले चेयर पहमाने काम में लेते थे, आज के दिन दुनिया में सिर्फ तीन ही पहमाने ज़ादार काम में ली जा रहे हैं, एक तो Centigrade, एक Kelvin और एक Fahrenheit, अगर आपको कभी बखार हो जाती है, तो डोक्टर आपके घर पर नापने के लिए आते हैं, वह हमें इसा किसमें नापते हैं, Fahrenheit में या Centigrade में, अगर जैसे मनुष्य के जो बोडी टेंपरेचर है, वो 36 या 37 दिगरी के असपास होते हैं, तो यह Centigrade होते हैं, इतना Centigrade आपने पढ़ा हुआ, लेकिन कभी-कभी आपने सुना होगा, कि किसी को बुखार होगी, वह 100 डिगरी बुखार होगी, 100 डिगरी बुखार होगी, दिमार्ग में चड़ गई, या 100 से पार होगी, आप क्या लग रहा है, वह 100 डिगरी Centigrade होगा ग पानी है, खून के अंदर भी है, और भी केज़ गई पर पानी है, वह सारा का सारा पानी बाप बन जाएगा, तो कुछ बचेगा ही नहीं, इसलिए हमारे गणों पर जो डॉक्टर आते हैं, जो नापते हमारी बुखार, वह फारेनाइट में नापते हैं, नैकि Centigrade में, बोल जाता है कि 100 डिगरी बुखार होगी, 100 डिगरी बुखार होगी, 100 फॉरेनाइट हुए होगी, लाकि डिगरी हुए होगी, और फॉरेनाइट के अंदर चैंज करने का तरीका क्या है, पॉरेन हैट इकल टू, 9 बाइफ 5, Centigrade प्लस, 32, तो कैल्वीन में चैंज करने का क्या तर Centigrade में चैंज करने का तरीका है, अब एक चीज सोचने वाली बात है, कि जो Kelvin है, Kelvin यहाँ पे माइनस में टेंपरेचर नहीं होता, Centigrade के अंदर माइनस में टेंपरेचर जा सकता है, लेकिन Kelvin में कभी माइनस में टेंपरेचर नहीं जाएगा, यह एक बहुत ही सांधर क्यूशन क्यों Kelvin के अंदर minus temperature नहीं जा सकता लिखने को हमने लिख दिया कि भी कोई भी है minus 15 Kelvin लिख दिया लेकिन क्या ये बात सच है बिल्कुल ये बात कहीं पर भी सच नहीं है अगर आपको कहीं पर भी लिखा हुआ मिल जाए कि minus 15 Kelvin तो वो गलत है minus 15 centigrade हो सकता है लेकि Kelvin नहीं हो सकता for NIT भी हो सकता है सिर्फ Kelvin नहीं हो सकता है क्योंकि 273.15 जो है न Kelvin ये परमताप है परमताप जो है न ये हाँ minus 277 centigrade Kelvin नहीं centigrade यानि कि 0 Kelvin ये centigrade में आएगा Kelvin है वो 0 Kelvin ये परमताप है इसे पराप्त करना nearly impossible है कोई भी चीज इसे पराप्त नहीं कर पाई है हमने 273.14 तक चले गए है 15 तक नहीं गए है जो परमताप है उसको हम नहीं पराप्त कर पाई है अभी तक है बहुत ज़्यादा कुशिस है हुई है मुश्किल से हम 273.10 यहां तक आके रुक जा रहे है परमताप के उपर सारी सारी जितनी भी हमारे पदार्थ है उनका जैसे मान लीजे 10.10 या 233.14 तक पहुंच पाए है वो भी कुछ ही सेकंडों के लिए उससे ज़्यादा नहीं यानि अगर यहां से पीछ हम जा ही नहीं सकते तो लिखे हैं कैसे कैलिविन के अंदर इसलिए माइनिस में टेमरेचर नहीं होता इसके बाद में माप में एनिस्थित्ता और मैं उम्मीद करता हूँ आप में से कोई बड़ा साइनिस्थिस्ट बने और जो कैलिविन है उसको भी माइनिस में लेकिज जाए परमताप के उपर आपको अध्यन करने में बहुत ही मज़ा आएगा सारे के सारे पदारते हैं वो अलग तरह से वेवार करते हैं अब माप में एनिस्थत्ता क्यों होती है पहली बाद तो यही कि एनिस्थत्ता होती क्यों है क्योंकि रसायन वी ज्ञान में अनू और अनू का अध्यन किया जाता है जिनका बार अतेंत ही कम और संक्या उनकी अतेंत ही ज़्यादा होती है बहुत ही ज़्यादा होती है हमारे सरीर के अंदर क्रोडों अर्बों के अंदर परमाणू है परमाणू ही संक्या हमारी बोड़ी के अंदर बहुत ही ज़्यादा है तो हम कितने जाता को अध्यन करते हैं? इसको आप एक साफ से समझ लीजी कि 2 ग्राम हाइडोजन जो गैस है कि अनुमू की संक्या इतनी सारी है सिरफ 2 ग्राम में इतनी सारी है कि 6, 0, 2, 2, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0 गूना बाग करोंगे तो निश्चीत ही है कि उसके नर कुछ थूटी आएगी और इनके साथ जोड़ गटाओ देखने में बहुत अच्छी लग रहे हैं लेकिन अगर इस संक्या को इस संक्या के साथ गुना करेंगे तो केल्गुलेटर भी आद जोड देंगे अब हमने यह पर एक मुबायल के अंदर या फिर किसी भी कैलिगुलेटर के अंदर गुना बाग करके देखना, वो कितनी संख्याओं तक गुना बाग कर पाता है तो इसके लिए हमने क्या किया? एक नया तरीका अपनाया, सार्थक अंकों का कि सार्थक अंक जो है न इस वाले तरीके से इन संख्याओं का गुना बाग करते है और जिसे हमारे आँख थूटी कम आती है और जितनी थूटी आती है उसका भी हमें पता लग जाते है तो सार्थक अंक होता क्या है किसी बोतिक रासिगे सुध मापन को व्यक्त करने के लिए जिन अंकों आप प्रियोग किया जाता है उन अंकों को सार्थक अंक कहते है अर्थार किसी भी बोतिक रासिगे को सुधर रूप में व्यक्त करने वाले अंकों को ही सार्थक अंक कहते है याद रखिए एक संभाने पैमाने की साहिता से 22.40-643 cm को नहीं नाप जा सकता किसी भी संभाने पैमाने की ऊपर ऐसे तो नहीं नाप सकते हैं कि जैसे cm को आगया, पॉइंटों में आगया, पॉइंट के बद में हमारे जो रूलर है हमारे पास उसके तर तो एक संखात नाप सकते हैं आगे पड़ंगे वरनियर केलिपर, उस ताइप की चीजिदों से हम नाप सकते हैं 2 आ 3 पोइंटों तक लें, इतने सारों तक कभी नहीं नाप सकते हैं इतने सारे नापनों के लिए हैं, वर्नियर केली पर और इनसे नहीं नाप सकते हैं। हो कहने आसे कार में व्हुत हुए इस लीए पूरा नहीं लिखा जाता है। क्यों यहां तक लिखाता है हुए जा तक sahar thak ang- हों। उदारेन के लिए जैसे मान लीजिए कि हमने 3.0015 मिटर लंबाई की डोरी लेनी है इनमें हम देख सकते हैं कि सार तक अंक पांच है अगर हम किसी से कहें कि सार तक अंक चार तक लंबाई का मापन करना है जरूरी थोड़ी ना पांच के लिए बोले कहीं पर अगर किसी ने चार के लिए बोल दिया तो क्या गरेंगे तो इसका मान 3.001 हो जाएगा इस पांच को हम खा गए हो जाएगा अब हम देख सकते हैं कि दोनों रासियों में अंतरा आ गया है जिससे इसके मापन में थूटी बताई जा सकती है इसलिए मापन के साथ यह भी बताना आँ सके कि इसमें कितने सार्थक अंक तक मापन किया गया है या किया जाएगा जिससे मापन ठीक परकास से लिखा जासके हमने पांच को सिधा ही खा गए ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि इसमें था क्या 3.001 5 लेकिन यहां पर चार संख्याओं में आते ही हमने 3.001 सीधा ही लिख दिया सीधा नहीं होगा इसको लिखने के कुछ तरीके हैं सार्थक अंक में चेंज गरने के कुछ तरीके हैं जिनको हम आगे अभी पढ़ेंगे जैसे कि पहले हम यह समझ लेते हैं कि सार्थक अंक होते के हैं फिर उन तरीकों को पढ़ेंगे सार्थक अंक ग्यात करने लिए कुछ नियम बनाएगे हैं जिनकी साहिता से हम किसी भी संख्याओं में यह बता सकते हैं कि इसमें कितने सार्थक अंक हैं ये नियम निम्न है, सार्थक अंग एक हिसाब से मालने जिए किसी भी संख्या में वो अंग जो हमारे काम के हैं, वही सार्थक है, जो हमारे काम के हैं ही नहीं, जिसका कोई मतलब ही नहीं, जिसने किसी ने ऐसे लिख दिया, तो वो सार्थक नहीं है, जैसे कि क्या गया, सभी यह सुन्य अंक सार्थक अंक माने जाते हैं, कोई भी ऐस सुन्य जैसे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, यह सारे अंक किसी भी संख्या में हो, तो वो सार्थक है, यानि ऐस सार्थक अंक पहली बाद तो 0 ही पकड़ा जाएगा, लेकिन 0 भी कब है, उसके के बारे में आगे दे देखते हैं, किसी भी मापन में एक से लेकिन रेके, नो तक के अंकों की संख्या में सभी सार्थकंग माने जाते हैं, इस परकार का मापन स्केल फर्मामेटर आदे में किया जा सकते है, जैसे कि, 35.36 में 4 सार्थकंग है, यहें पर, 9.35 में 3 यह देखें, पॉइंट के बाद में 001 है, तो में भी चार सार्थक अंक है, हम यह आया सपस लूप से देख सकते हैं, कि ऐस सुनने अंक, दो वै एक की मत दे, दो जिरू है, अते इस नहीं मानुसार यह दोनों सुनने भी सार्थक अंक है, अते यहां चार अंक सार्थक बताए किसी भी संख्या में, 10 की गातों को सार्थक अंकों में कभी भी नहीं गिना जाता, जैसे देखिए, 2.30, गुना 10 की गात माइनस 5 है, तो यह सारे सार्थक अंक नहीं है, सार्थक अंक, सिर्फ यह 3 है, सार्थक अंकों में केवल 2.30 को ही ध्यान में रखा जाएगा, गात वा तीन जिरो गुणा दसकी गात अगर प्लस में पांच होती है इसका मतलब क्या हुआ दो पॉइंट तीन जिरो उसके बादे पांच जिरो और तो ये वाले जो आगे वाले हो सार्थकांकर नहीं है हम कोई भी क्यूसल में अगर कभी में नापेंगे ये वाले जो दसकी गात नहीं माना जाता है आगे यदि किसी बोतिक राशी के मापन में से कोई ऐसी राशी प्राप्त होती है जिसमें अंतिम जो मापन से प्राप्त नहीं हुई हो तथा उनमें दस्मलव नहीं हो तो ऐ सुनने संक्या के दाई और सिद सभी सुनने अंक सार्थक अंक नहीं माने जा सकते जैसे कि यह है देखिए इन दोलों में अंतर क्या है पॉइंट पाच और पॉइंट से के अंदर अगर कभी मापन के अंदर आता है यहां यहां पर तीन सार्थकंग है लेकिन कहीं पर किसी ने इसी चीज़ गो ऐसे लिख दिया दो सार्थकंग कितने है ये वाले जो दो जिरो ये मापन में नहीं आए है तो इसलिए यहां पे भी सार्थकंग कर तीन ही है वह सारे लोग है जिनका लिखने का तरीका होता है जैसे एक किलो वह ऐसे लिखते है है तो ये एक किलो ही यहां पर अपने पॉइंट लगा दिया त जिए सिरफ इसी तरह से लिखा गया है, तो वो शार्तग नहीं गिना जता। किसी भी दसमलम्लव संक्या में दसमल्लव के बाद ऐस उतने संक्या के दाईउप और आने वाले सबी सुन्ने सार्तग नौझ माने जाते हैं जैसे कि में 4 सार्थक अंक है, इसमें अंतिम अंक 2,0,0,0 सार्थक अंक है यहां पर देखिए, अगर कोई दस्मलोव है, दस्मलोव वाली दस्मलोव के इस साइड में, जितने भी 0 है, वो सार्थक अंकों में नहीं गिने जाते दसमलों के इधर वाले सार्थक नहीं गिने जाते वो इधर वाले भी जब तक दो नहीं आ गया था उससे पहले वाले सार्थक में नहीं है इसके बाद वाले इसके बाद में मापन के निकटतम मान निमलिकित निमों को मापन के निकट तब मानपराप्त करने के लिए प्रिक्ट किया जाता है जो आपको मैंने अभी बताया था ना जो हमारे 5 संख्या थी उसको 4 में चैन्ज करने के लिए हमने 5 को उड़ा दिया था ऐसे 5 को नहीं उड़ाते उसके लिए 3 नियम है इनसे ही हम लास्ट वाली संख्या को उड़ा सकते हैं सोचिए यदि किसी संख्या में अटाया गया अंक 5 से कम है तो इसमें पहले वाले अंक ए परिवर्तित रहते हैं जैसे कि ये वाली संख्या है इसमें सार्थकंक 3 है और किसी ने हमें कहा दिया कि दो सार्थकंकों के अंसर को लिखी तो एक लास्ट वाले संख्या को हम अटा देंगे जो त्यार है ये पांच से कम है तो आठ पॉइंट 6 है सेम पूइंट सेम आ जाएगा इस वाले 6 को हमने बढ़ा दिया यदि किसी संख्या में अटायागा अंक 5 है तो इससे पहले वाले अंक एक बढ़ा देते ही यदि संख्या विसम हो जैसे कि ये है 8.75 5 को हम अटा रहे हैं तो 5 को अटाते टाइम क्या करें पांच से अगर कम है तो कोई चैंज नहीं होगा 5 से अधिक है तो एक बढ़ा जाएगा लेकिन अगर 5 को अटा रहे हैं पिछे वाले संख्या विसम है तो एक बढ़ा जाएगा और सम है तो सेम ही रहेगा कोई भी चैंज नहीं होगा नेक्स यथारत रासी या लंबाई से अधिक हो सकता है इसका मतलब क्या हूँआ कि देखे इसका जो answer है अगर कभी ही यहान पर 2 सार्थ सकार यहां पर 4 सार्थ सकार है जो answer आएगा उसके अंदर 4 सार्थ सकार यहां कभी ही जैसे कि example यह लिए हम इसके लाव दूसरे एक्जाम पर लेते हैं 2.18 और इसके साथ में हमें जोड़ना है 10.215 तो ये वाली चीज़ जोडने के लिए हम कैसे जोड़ेंगे यहां पर लिखेंगे 10.215 आंसर 5, 8, 9, 2, 1, 3.21 1 तो देखिए यहां पर सार्थक अंग कितने थे 3, यहां पर 3, 2, 5 तो लास्ट में आंसर में कितने आएंगे 5 जोड़ और गटाओंगे एंदर जोड़ना वर बाग योग जोड़ना और बाग मिनिमम मैं सबसे कम और उथने ही आएगए जैसे कि गुणन और भाग में गुणा वाग की लिए में अन्तिम प्रीनाम में सार्थक अंप को भी संजिया नियूमतम सार्थक कंगो ata होगी जैसे कि हमने X और Y को यहापी गुणा किया है X में सार्थक अंप 39 4 Y में 3 है तो आंसर में 3 ही नहीं छार्थक अंप नहीं कि 4, x और y दोनों को गुणा कर रहे हैं और आंसर क्या रहा है, ये 8.467, 8.4 लेकिना, हमारे आंसर में कितने आने चाहिए, सार्थ अकांगे सिर्फ 3, तो बाखी के इटा दो और आंसर आजाएगा ये, 8.467 तो, सुरी, 3 ये आने चाहिए, ये 4 होगे आंसर में आने चाहिए, 8.46 लेकिन, एक छूटी सी और दिक्कत आ गई ये आपे मापन की, मापन के अंदर क्या था ये? 4, 6, आग्या वाली संख्या है, 7 और 7, अगर 5 से अधीक और उसको हटाएंगे तो, पिछे वाली संख्या, एक बढ़ जाएगी तो ये 6 की बढ़ जाएगा, 7 8.47 इसी तरह से भाग करने पे भी ये वाली संख्या है, 7500 और Y है, 20.83 अगर भाग करेंगे, इसमें सार्तकंक कोई संख्या है, 4 और इसमें भी है, 4 सोरी यहाँ पे सार्तकंक, 2 ही है देखिए, एक छोटे सा पोइंट है अगर ये 7500 किसी बीचीज को, अगर मापने से आए है 7500 ग्राम ही है एक्चुल में तो यहाँ पे सार्तकंक कोई संख्या 2 नहीं है, 4 है लेकिन अगर मापने से नहीं आए यह वाली संक्या किसी ग्रिची संक्या से आए है तो वो 2 ही है तो अब इन दोनों को गुणा किया भाग किया और यह आ रहा है आंसर 360.576 तो लास्ट में हमारे आंसर में कितनी होने चाहिए सार्तकंक के सिरफ 2 ही तो आंसर के आएगा 3,6 3,6 दो ही सार्तकंक आएंगे ना कि 3 या 4 मैं दूसरे इंपल से आपको समझाता हूँ जैसे कि 1.25 यहां पे सार्तकंक है 3 और 2,5 यहां पे सार्तकंक है 0.25 यहां पे 2 है अगर इन दोनों को यह X है यह Y है अगर यहां बाग दे दिया गए तो देखिए 1.25 divided by 0.25 कितने पार बाग जाएगा 5 बार अंसर आ रहे है 5 लेकिन ध्यान से दिया देखिए कि क्या दिया गया था यहां पे सार्तकंक 3 है यहां पे 2 है तो अब हमें एक और सार्तकंक बनाना पड़ेगा 5.0 अंसर आ रहे है 5.0 हमारा सार्तकंक कि यहां पे कितने होगे 2 I hope you understand it well मिलते नेक्स वीडियो में for the next topic तिल एन बाइ-बाइ